बीते दो तीन दिनों से आईटी पार्क क्षेत्र में घूम रहा तेंदुआ सोमवार को महाराज बाग के पिछले हिस्से में बने मुगली गार्डन के पास दिखाई दिया और आज तेंदुए ने सुअर की शिकार करने की घटना भी सामने आई है। तेंदुआ दिखने के बाद वन विभाग की टीम ने परिसर में करीब दो घंटे तक छानबीन की, लेकिन कहीं नहीं मिला। महाराज बाग में आने की संभावना के मद्देनजर एक पिंजरा लगाया गया है, साथ ही कर्मचारियों को अलर्ट कर दिया गया है। सिटी में घूम रहे तेंदुए की वजह से अब दहशत फैलती जा रही है। रविवार को तेंदुआ बजाज नगर परिसर में दिखाई दिया था। महाराज बाग परिसर में खुली जगह है, साथ ही नाला भी बहता हुआ बजाज नगर तक गया है। माना जा रहा है कि नाले के किनारे चलते हुए तेंदुआ आया होगा। दोपहर तीन बजे के दौरान महाराज बाग की एक महिला कर्मचारी को मोगली गार्डन के पास नई सड़क के नाले की दीवार के पास बैठा हुआ दिखाई दिया।
बोलो। आशा निखारे। वहाँ पे हम घास निकाल रहे थे। घास निकाल कर हो गया। फिर मैं बोली कि अपन कचरा फेंक देते हैं, फिर उधर ऑफिस की तरफ चले जाते हैं। तो फिर अचानक ये वो बाई बैठी, ये दोनों लड़के खड़े थे, मैं भी बैठी थी। फिर उठकर मैं खड़ी हुई। खड़ी होने के बाद में मैं ऐसी खड़ी हुई, नाले के उधर देख रही थी, तो अचानक ध्यान गया मेरा, तो किनारे में खड़ा था। फिर मैं वो गणेश को बोली, गणेश देख रहे हो वो बिबट खड़ा है वहाँ। तो उसने देखा नहीं और दौड़ने लगे, मैं खड़ी थी वहाँ। फिर खड़ी रहने के बाद में ये दौड़ रहे, ऐसी देखी तो मैं भी इनके बरोबर पीछे पीछे दौड़ के आई।
तुरंत महाराज बाग के प्रभारी अधिकारी डॉक्टर एस एस बावस्कर ने इसकी सूचना वन विभाग को दी। वन विभाग के कुछ कर्मचारी आए और परिसर में छानबीन की, लेकिन तेंदुआ कहीं भी नजर नहीं आया। और आज सुबह महाराज बाग परिसर में तेंदुए ने सुअर की शिकार करने की घटना सामने आई है। इस घटना से महाराज बाग के कर्मचारियों में खलबली मची है। आज सुअर की शिकार करने की घटना सामने आई है। तेंदुआ शहर के बीचों बीच आया है और कल कोई अनहोनी न हो, इसलिए प्रशासन द्वारा पुख्ता कदम उठाने की जरूरत है।
हाँ, आज दिखा करके तो कोई अपने पास एविडेंस नहीं आया है, लेकिन फिर भी जो भी सुअर का जो अपने को किल मिला है उसकी फ़ोटोज़ देखने के बाद तो दिखाई तो यही देता है कि उसका शिकार ज़रूर तेंदुए या किसी बड़े जानवर ने किया है। और कल अपने यहाँ साढ़े तीन बजे जो तेंदुआ दिखा था उस हिसाब से वो ज़रूर तेंदुए का ही शिकार होना चाहिए। जो अपन पिछले तीन चार दिन से सुन रहे हैं कि क्रेजी कैसल का एरिया और आईटी पार्क और बजाज नगर का एरिया, तो उस हिसाब से ये प्रिडिक्शन पहले से ही लग रहा था कि वो जो कनेक्टिविटी है फ़िलहाल लॉकडाउन के चक्कर में ह्यूमन का मूवमेंट भी कम है इंसानों का, तो उस हिसाब से जो भी फार्म लैंड है और जो नाला है उसमें जो हैबिटेट है उसके लिए और अनडिस्टर्ब एरिया है, उस हिसाब से अपन फिर भी प्रेडिक्शन था ही अपने को। उसी हिसाब से कल वो यहाँ नज़र आया था और आज उसका किल भी है, तो उस हिसाब से जो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट की जो टीम है उनको इन्फॉर्म कर दिया गया है और उन्होंने कल से ही अपने यहाँ एक ट्रैप लगाया था। अपन ने भी कुछ जगह पे सीसीटीवी शुरू करवा लिए हैं और आज जो किल मिला है उस हिसाब से भी फॉरेस्ट डिपार्टमेंट उचित उसके ऊपर कार्रवाई कर रही है। सिटी के हार्ट में होने के कारण और उसके अलावा अपने यहाँ पे जो बाकी के जंगली जानवर है उसमें से जो ऐसे कुछ उसके आ, खाने के लिए जनरली उसका एज अ प्रेबेस है, फॉर एग्जांपल जैसे हिरन हो गए, काला हिरन हो गया और नीलगाय के बछड़े हो गए, तेन बंदर हो गए, तो उसकी वजह से और उसके अलावा अपने पास भी है, अपने पास दो नर और तीन मादा तेंदुए भी है, तो उस हिसाब से रिस्क और बढ़ जाता है। उसके बारे में तो अभी कंफर्मेशन कोई दे नहीं पाया है, लेकिन जहाँ तक सुना है वो मेल है और वो जानवर भी पूरी तरह से वाइल्ड होने के कारण अब तक जिस उसका जो भी किसी से इंसानों से जो भी सामना हुआ है अब तक उसने किसी को इंजर्ड नहीं किया है, तो उस हिसाब से वो जानवर काफ़ी समझदार है और इंसानों से दूरी बनाए रख रहा है। फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ने पिंजरे लगा दिए गए हैं और पिंजरों में उसके लिए कुछ खाना भी रखा गया है और उम्मीद करते कि वो पकड़ा जाएगा। वो तो कल से ही अपन उम्मीद कर रहे थे कि ये जो अपने आजू बाजू का जो हैबिटेट है, जहाँ पे नाला बह रहा है, पानी है, आ, उसके लिए छुपने की जगह है, और जैसे उसने आज सुअर का शिकार किया है तो वो नाले में कहीं से सुअर भी उनका भी मूवमेंट रहता है, तो वो वहीं कहीं होना चाहिए।
बीते 28 मई को जो है nagpur शहर परिसर में जो है तेंदुआ दिखाई दिया था, जिसके बाद अब अंदेशा जताया जा रहा है कि वो महाराजबाग परिसर में आ, देखा गया है। आ, तो आज जो शिकार भी की गई है, क्या बताओगे?
ये जो तेंदुआ है पिछले तीन चार दिन से जो nagpur के अलग अलग एरिया में दिख रहा था और जिस तरीके से वो इंसान का लॉकडाउन की वजह से जो मूवमेंट कम है, तो उस हिसाब से अपने को उम्मीद थी कि कनेक्टिविटी है, कॉरिडोर जिसको बोल पाएंगे, या तो फिर खेती के ज़मीन है, रास्ते में नाला है, तो उस हिसाब से अपने को उम्मीद थी। और कल दोपहर में साढ़े तीन बजे वो महाराज बाग में अपने एक कर्मचारी को दिख गया था।
बिल्कुल, आ, किस तरह की तेंदुओं को पकड़ने के लिए कुछ रेस्क्यू ऑपरेशन जो है किस तरह से चलाया जा रहा है, क्या बताओगे?
ये जो फ्री रेंजिंग जो जानवर है उनको कैप्चर करना या उनको पकड़ना या तो फिर उनके कोई बंदोबस्त करना, वो सब जिम्मेदारी जिस तरीके से फॉरेस्ट डिपार्टमेंट की है, तो अपन ने फॉरेस्ट डिपार्टमेंट को इन्फॉर्म कर दिया है। उन्होंने कल ही कोऑपरेट करते हुए एसीएफ काले साहब और आरएफओ निनावे साहब, उन्होंने एक्शन लेते हुए यहाँ पे वर्कआउट किया था, सर्च किया था। दो एक घंटे के करीब तीस कर्मचारी उनके काम कर रहे थे, लेकिन उनको ना तो कल कोई एविडेंस मिला ना पगमार्क्स मिले थे।
तो उस हिसाब से उसके बावजूद भी उन्होंने एक ट्रैप केज अपने यहाँ पे लगा दिया था, आ, लेकिन रात भर ट्रैप केज में कुछ आया नहीं है। उसके अलावा अपन ने एक दो जगह सीसीटीवी और लगा दिया जहाँ अपने को उम्मीद है कि वो आ जा सकता है, तो उसमें भी अभी तक वो रिकॉर्ड खंगालना चालू है। तो आज तो अपन थोड़ा सा ये उम्मीद कर रहे थे कि वो कहीं निकल गया होगा, लेकिन आज सुबह जिस तरीके से एक सुअर का शिकार हुआ है और जिस तरीके से सुअर का शिकार हुआ है वो ज़रूर किसी बड़े बिग कैट नहीं किया है, तो और उम्मीद बढ़ गई है। आज भी फॉरेस्ट डिपार्टमेंट की टीम काम कर रही है, उन्होंने ये भी लगा दिए हैं वहाँ पे ट्रैप केज वगैरह, और उम्मीद करते हैं कि सफलता मिल जाएगी।
बिल्कुल, महाराज बाग परिसर जो है कि शहर का बीच का मतलब हार्ट कहा जाता है शहर का, तो इस परिसर में आ जाने से और महाराज बाग में भी काफ़ी यहाँ पे प्राणी है, पक्षी है, तो किस तरह से यहाँ की सुरक्षा की व्यवस्था बढ़ाई गई है?
हाई अलर्ट पे रख दिया अपन ने सब लोगों को ये, और सब भाई लोगों को बोल दिया है कोई भी अकेला ना घूमे और झुंड में रहे। मोस्टली जो काम इसेंशियल में आते हैं उसके अलावा कोई काम ना करे। उसके अलावा अपन ने रात में चौकीदारी के वक्त फॉरेस्ट के भी एक्सपीरियंस लोग जो है, जो कॉल समझ सकते, जंगली जानवरों का प्रेजेंस समझ सकते, उनको भी अपन ने यहाँ रखने के लिए उनको रिक्वेस्ट किया हुआ है। जो लेडीज स्टाफ है उनको भी अपन ने कल जल्दी छुट्टी उनको दे दी थी। आज भी सबको आगाह किया गया है कि एक तो काम करना है तो झुंड में करे, जो बहुत ज़्यादा ज़रूरी काम है चिड़ियाघर के सिलसिले में वही करे। जो स्टाफ है उनको भी अकेले घूमने से मना कर दिया गया है और जितना ज़रूरी है उतना ही काम करने के लिए बोला गया है।
बिल्कुल, आ, हमारे साथ डॉक्टर बावस्कर थे, आ, उनसे हमने बातचीत की है कि जिस तरह तेंदुए ने आज शिकार की है उसके देखते हुए जो है महाराज बाग की सुरक्षा व्यवस्था हाई अलर्ट पर कर दी गई है। कैमरा पर्सन माइकल रामपुरे के साथ मैं क्षितिजा देशमुख, INBCN NEWS nagpur।